या Не widow लो दोस्तों आपका सवाकत है हमारे YouTube Channel devetecal Manne में आज आपको मैं पताने जा रहा हूं दआ राजस्तान में निकलिवी की रीकएंस के बारे में थी लिक में आपको description में ले दूँगा तो आप इसको देख लीजिए और online form बरने के लिए मैं आपको बताता हूँ क्या कैस्टेप आपको follow करने है इनकी जो official site है वो यह है India first GDS online engagement ठीक है तो इसमें जो first step notification आपको यहां मिलेगा यह रास्तान cycle second इसमें तो stage first में registration करना आपको registration में जाके ठीक है यहां पर एप्लिकेंट नमबर नेम आपका नाम लिखना है capital लेटर में लिखना है जो आपकी 10th मार्क लिखा हुआ हो जैसे मैंने मेरा नाम लिख दिया ठीक है उसके बाद में father's name आपको यहां लिखना है ठीक है father's name के बाद में आपको mobile number लिखना है date of birth आपकी लगानी है फिर यहां पर male female आपको select करना है ठीक है फिर select any caste अधर कास्ट कोई हो फिर उसके बाद में आपकी community जनल ओबीसी से स्टी ठीक है फिर ओबीसी सेलेक्ट करने के बाद में यहां पर आपको पूचेगा यह डिब्लूस हो क्या आप पूचेगा ने जनल के अंदर यह option आपका own होता मतलब जनल के अंदर होते त हो ओबीसी में तो यह ओफ है भी फिर person disabilities मतलब कोई भी handicap हो कुछ भी हो नहीं है तो no कर दो इसको आप ठीक है फिर बाद में यह यह auto select हो देते disability के आप नियस नहीं किया no cash लिए नहीं feel करना पड़ेगा आपको फिर यहां पर आपने सर्किल मतलब आपका राजस्ता रास्तान यह ना stage state वहां से आपने रास्ता से लेक्ट कर लेना यहां पर 10th class कहां से की है ठीक है कुछ भी हो रास्तान हो आप अधर स्टेट हो पासिंग यह आपको यहां पर select कर लेनी है फिर upload क्या करनी है आपको आकि photo upload करनी है जो size में 50 कबी से कम हो ठीक है वह चूज करना चूज फाइल पर जाना फिर यहां पर मैंने यहां पर मेरी photo है यहां पर select कर दूंगा तो आप फोटो आ जाएगी ठीक है ऐसे आपको select करना है फिर यहां फिर signature आपको आपको select करना है सेलेक्ट करें सेलेक्ट कर लीजिए फिर यहां पर capture यहां पर एंटर करना आपको यह फिर यहां दोनों जुगा आपको राइट टिक करके submit detail कर देना है ठीक है यह होगी आपकी फर्स्ट टेप इसको फिर submit detail करोगी फिर आपका प्रिंट आउट निकलेगा एक तो वह प्रिंट आउट आपको मैं बता दूं क्या आएगा करने के बाद में आपका यह रिजिटर्स नमपर यह आ जाएंगे आपको रिश्टर्स मिलेगा एप्लिकेंड नेम मिलेगा आपको खीक यह ओडिसी मूबैल नमबर जोपी आपने फिल किया वह मिल जाएगा है अ अ ठीक फिर उसके बाद में आपको next step में जाना हो next step के लिए second number में आपको जाना होगा तो उसके लिए आपको मैं बता दूँ हो गया इसके होने के बाद में second फिर्स्ट इस कंप्रीन होने के बाद में आपको जाना होगा second stage में आपको पीस पेयमेंट करनी है आपको ठीक है पीस पेयमेंट करनी है ओनलाइन तो सेंट ने जाके पैय ओनलाइन कीजिए फिर यहां पर यह बोल देगा कि आप एलिजिबल होना क्वालिफिकेशन आप तो पर तरीके से आप वल्फए करते इस पॉस्ट के लिए तो आप ओनलाइन कीजिए यह आपको आपस डिफेंट नहीं होंगे पहले सूझना देदी आपको ठीक है तो यहां पर मैं मेरे नंबर है रिष्टेस नंबर डालो फिर आपकी डिटेल आग है की हाओ है मैं के नहीं वां कि मेंनने के बाद मैं अप हापनोष जो भी आप जो इसका सब्सक्राइब कर सकते हो देबीट कार्ट ने डिए साव ड्यायक सब्सक्ट कर नैब मन्त का अले एक्सपाइट डेट प्यूस की मन्त इयर ठीक है कार्ट कोर्टर नेम और सीवी नम्बर डालके यहां पर आप आजी मीचे मेंट करना फिर ओटीपी आएंगे आपके पास ओटीपी आने के बाद में आप उनको लगा देना कि पेमेंट सब्मिट करना कि तब का पे मैंने आप पैमेंट कर दिया है नेट बेंकिंग से आपको फीस आईडी दे रही है सर्विस नेम्स जीडियस रिकूल्टमेंट में अमोंट हंड्रेज रूपीर लगते हैं ठीक है यह आपको सम्मिट मिल जाएगे समिट करने के बाद में पीडिएफ इसको आप अप्लाइब ओनलाइन में ठीक है इसमें जाओ अब फिर यहां पर आपको रिश्टर्स नंबर यहां पर पहले एंटर करने पड़ेंगे तो मैं रिश्टर्स नंबर एंटर करता हूं रिश्टर्स नंबर लगाने के बाद में कहां पर आपने अप्लाई किया रास्तान से गिया रास्तान स्लेक्टर-णम तर्व में आप कि अधे आपके नंबर पे लगो छुछ बिलकाने के बाद में नेक्स्ट कीजिए ठीक फिर यहां पर आपको अप्लोड डॉकुमेंट्स करना है ठीक डॉकुमेंट आपको अप्लोड करना है तो एप्लीकेसन फॉर्म या अपने डिटिल की अप्रिकेशन फॉर्म के आपका एड्रेस मांगेगा उसको अप्लोड डॉकॉमेंट्स में जाना है फिर टैंथ की सेटिफ की टैंथ क्लास के मार्क्षट आपको पूड करनी है तो उसको पूड करने के लिए पर चूज फैल कीजिए फिर जहां पर आप प्रीख दानी है थे सेटिफिकेट आपका उसमें होँ गया है को जुर्री नहीं है इसको डखना ठीक है यहां पRekt टेञा पर इक सिस्टार ऊप्सण आ रहाए एस्टार आपको डानी होग सानद करस्ती कर सबंसर को अब तो यहां आ पर इस यह यह पास Tar प्रूफ के लिए डियोबी इस नोट इंदर 10th क्लास में नहीं है डियोबी मेंसन तो आपको सेटिफिकेट डालना पड़ा है बर्थ सेटिफिकेट ठीक है वो डाल दीजिए यहां पर फिर यहां पर का सेटिफिकेट डालने के बाद में आपको यहां पर सबको डिकलेरेशन मांग रहे हैं ठीक आप सबको किलिक करना पड़ेगा यह आप से डिकलेरेशन मांग रहे हैं कि आपको इकल्थ सेटिफिकेट तरना डाल रहे हो आप इनके द्वारा दीएक पूरी जानकर यहां फोलो कि मोडिफिकेशन अलाउन नहीं होंगे बाद में ठीक है तो आप कंप्लेटली सही फील कीजिए यहां पर कंटिनुव कि दूक्मोमेंट अपलोड सक्चेस्फुली ठीक है तो यहां पूर में जाता हूं कि आप यहां आपको डालने एक रेफ्रेंश नम्हों चूज करना आपको ठीक है कि आपको यहां पर स्लेक्ट करना डिवीजन डिवीजन करने के बाद में आप स्लेक्ट फॉर्स्ट करना आप जो लिश्ट दे रहे ही नोटिफिकेशन में बूझ जाके पढ़िए ठीक है उनको कंप्लेट करने के बाद में 7 प्रेंट कर दो आप इसको गया होगा कि इसको प्रेंट में जाके वहां पर सेव कर लीजिए आपकी डेक्स्टोप पर सेव होने के बाद में आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा ठीक है ऑटोमेटी यह है अपस हम पेच पहल जाएगा तो आपका कंप्लीट हो गया फॉर्म इससे आप और कुछ वीडियो चाह लगा लाइक और सेर कीचिए धन्यवाद